पर दोस्तों कैसे वाफ तो दोस्तों जैसे आप जानते हैं कि हमारे चैनल पर क्रिकेट से लेटिड बहुत से टॉपिक पर वीडियो आती रहती हैं तो दोस्तों जाएं और वीडियो को जाकर देखें और लाइक, कमेंट, शेर जरूर करें दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और हम आपके सवालों के जवाब Q&A वीडियो में जरूर देंगे तो दोस्तो आज का हमारा टॉपिक है कि 4 और 6 कैसे लगाएं वो भी perfect timing से तो दोस्तो बहुत सारे हमारे player सोचते हैं कि चौके और शक्के लगाने के लिए ज्यादा power hitting की जरूरत होती है लेकिन दोस्तो ऐसा नहीं है थोड़े से basic use करके और अपनी game में थोड़े से changes करके आप चौके और शक्के easily मार सकते हो और perfect timing के साथ तो दोस्तो down the ground shot खेलने के लिए सबसे जरूरी है कि आप बॉलर के body language पर ध्यान दे और बॉलर के run up से लेके उसके हास से ball शूटने तक आप उसे रीड करें कि दोस्तो कई बार ऐसा होता है कि आप बहुत जल्दी shot खेल जाते हो और कई बार होता कि आप लेट हो जाते हो बॉल से तो इसके लिए बहुत जरूरी है कि आप ball को read करें ball को आने दे अपने तक और बहुत जल्दी न शूट कहले और ball आने पर आप अपना weight transfer करें अपने अगले पाउं पर तो दोस्तों वेट ट्रांसफर करने से होगा क्या इससे होगा कि आपका वेट नैच्रली आगे जाएगा और आपको एक और आपके शॉट में पावर आएगी और दोस्तों चौक के शक्के लगाने के लिए बहुत ज्यादा जिरूरी है कि बॉल आपके करें और एक सर्वर को बोले कि वो बॉल कराए और आप स्टंप से उस बॉल को खेलने की कोश्च करें अगर स्टंप के मिडल पर लग रही है बॉल तो आप बल्ले से भी इजली उस बॉल को मार सकते हो और दोस्तों बाउंडरी लगाने के लिए जिरूरी है कि आपकी रिस् मजबूत हो तो दोस्तों अगर आपने पावर हीटिंग करनी है और चौके शक्के लगाने है तो आपके पास बैट भी बढ़िया क्वाल्टी का होना चाहिए जिसमें की साथ आठ ग्रें हो आपके पास बैट ही अच्छी क्वाल्टी का नहीं है और आप बॉल को मिडल कर र क्योंकि दोस्तों सिक्स लगाते समय आपका बल्ला अगर बॉल के नीचे होगा तो एक तो बॉल एक नैच्रल एंगल और और एलिवेशन के साथ उपर जाएगी जिससे कि वह बांडरी पार कर सकते हैं तो दोस्तों आप इस बात को इसली समसकते हो कि यॉरकर बॉल को सिक्स लगाना कितना मुश्किल होता क्योंकि नैच्रोल एंगल नहीं मिलता वहीं शौट बॉल को सिक्स लगा सकते क्योंकि वहां वहां पे एंगल होता है सिक्स मारने के लिए तो दोस्तों चौके शक्के लगाने के लिए जरूरी है कि आपकी अपर बॉड़ी थोड़ी सी स्ट् कर सकते हैं तो दोस्तों यह थे कुछ जरूरी टिफ्स बाउंडरी से लगाने के तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताएं दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकाउन दबा दें ताकि आपको हमारी हर नए वीडियो की जानकरी सबसे पहले मिल जाए धन्यवाद